Hello everyone, welcome to my channel. तो देखिए, आज हम chapter number 1 Rational Numbers के वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ओके, इसके पहले के सारे वर्कशीट्स के क्वेश्चंस हमने सॉल्व कर लिए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, Sukhdev a farmer had a son and a daughter. Sukhdev नाम का एक फार्मर था, ठीक है, उनके एक सन एंड एक डॉटर थे। ठीक है, नेक्स्ट क्या है उसके बाद, he decided to divide his property among his childrens. उन्होंने क्या डिसाइड किया, उन्होंने डिसाइड किया कि वो उनकी जो प्रॉपर्टी है ना वो अपने बच्चों में डिवाइड कर देंगे। ओके, फिर क्या किया उन्होंने, he gave two upon five of the property to his son. उन्होंने क्या किया, अपनी प्रॉपर्टी का टू अपॉन फाइव पार्ट किसे दिया, सन को दिया। एंड अपने सन को कितना दिया, टू अपॉन फाइव, अपनी प्रॉपर्टी का टू अपॉन फाइव पार्ट दिया। एंड, uh, डॉटर को कितना दिया, four upon ten. Okay, and rest, rest to a charitable trust. और जो बचे उन्हें क्या किया उन्होंने, चैरिटेबल ट्रस्ट को दे दिया। जो भी उनके आसपास चैरिटेबल ट्रस्ट होंगे उन्हें दे दिया उन्होंने। ठीक है, अब क्या कहता है क्वेश्चन, इसमें क्या आता है देखिए, who share was more, sons और डॉटर्स। किसका शेयर ज्यादा था, सन का शेयर ज्यादा था या डॉटर का था। और क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, what do you feel about Sukhdev decision. आप क्या फील करते हो सुखदेव के डिसीजन को। ठीक है, मतलब सुखदेव जी ने जो डिसीजन लिया उसके बारे में आप क्या फील करते हो, मतलब, मतलब उन्होंने अच्छा किया या बुरा किया या क्या किया, जो भी आप फील करते हो उसे आपको लिखना है। Which value are exhibited here, इस स्टेटमेंट में ये जो स्टेटमेंट दिया गया है उनसे आप क्या सीखते हो, क्या प्रदर्शित करता है। एग्जिबिटेड मीन्स ये क्या प्रदर्शित करता है इस क्वेश्चन में। ओके, तो देखिए सन का शेयर कितना था, टू अपॉन फाइव, है ना, उनकी प्रॉपर्टी का टू अपॉन फाइव सन का शेयर था। और डॉटर का कितना था, फोर अपॉन टेन। ओके, तो जो डॉटर का शेयर है फोर अपॉन टेन है, तो यहाँ देखिए टू से फोर कैंसिल हो जाएगा एंड टू से टेन भी कैंसिल हो जाएगा फाइव टाइम्स, तो क्या, क्या यहाँ आएगा टू अपॉन फाइव। तो यहाँ देखिए टू अपॉन फाइव उन्होंने सन को दिया और डॉटर को जो दिया वो भी टू अपॉन फाइव है। तो हम लिखेंगे since two upon five is equal to two upon five, है ना, दोनों, दोनों को जो शेयर उन्होंने दिया वो दोनों इक्वल है, है ना।
तो अपने बेटे को और अपनी बेटी को दोनों को इक्वल पार्ट उन्होंने दिया, तो क्या कहेंगे हम? तो हम क्या कहेंगे, so both were having equal share. A में जो क्वेश्चन है हुज शेयर वाज मोर, है ना, कहा गया है ना, whose share was more, sons और डॉटर, दोनों में से किसका ज्यादा है? तो दोनों में से तो किसी का ज्यादा नहीं है, दोनों का इक्वल है। तो हम इसका आंसर यही देंगे ना कि so both were having equal share. और सेकंड क्या है देखिए, what do you feel about Sukhdev decision, है ना, सुखदेव के डिसीजन के बारे में आप क्या सोचते हो? तो उन्होंने क्या किया, अपने बेटे और बेटी को इक्वल पार्ट्स में प्रॉपर्टी दी, तो that means वो उनका जो डिसीजन था वो फेयर था, है ना। और उनका ये, ये जो स्टेटमेंट है वो क्या, अ, वैल्यू हमें सिखाता है, तो हम क्या कह सकते हैं, इक्वालिटी सिखाता है। वो दोनों को, बेटे और बेटी में कोई भी फर्क नहीं करते हैं, वो दोनों को इक्वल समझते हैं। एंड एक चीज उनमें क्या अच्छा था कि उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी का कुछ पार्ट किसे दिया, चैरिटेबल ट्रस्ट को भी भी दिया। That means वो दूसरों के बारे में भी अच्छा सोचते हैं, अच्छा चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने चैरिटी में भी कुछ पार्ट्स अपने प्रॉपर्टी के कुछ पार्ट्स उन्होंने दिए। तो सेकंड का स्टेटमेंट हम लिखेंगे, तो देखिए हम लिखेंगे I feel Sukhdev's decision was fair, उनका डिसीजन फेयर था, है ना। एंड क्या ये, ये स्टेटमेंट, ये जो था वो क्या सिखाता है हमें, इक्वालिटी सिखाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, Kavita along with her family was planning a vacation at a hill station. Kavita क्या करती है, अपने फैमिली के साथ प्लानिंग करती है वैकेशन पर जाने का। कहाँ जाना है उन्हें, तो हिल स्टेशन पर जाना है, ठीक है। But they were confused where to go, लेकिन वे कंफ्यूज हैं किस चीज़ के लिए, कि उन्हें कहाँ जाना है, वो समझ नहीं पा रहा है कि उन्हें कहाँ जाना चाहिए। तो Kavita's mother asked her to find out the maximum temperature of few hill stations for deciding on the place to visit. तो उनकी जो मदर थी, कविता की मदर, उन्हों-, उन्होंने उन्हें कहा कि आप क्या करो कि आप सर्च करो कि कहाँ मैक्सिमम टेम्परेचर रहेगा, किस, किस, किस किस हिल स्टेशन पर मैक्सिमम टेम्परेचर होगा, आप सर्च करो, है ना। तो उन्होंने जब सर्च किया तो she check the weather report on the internet and found that. फिर उन्होंने जब सर्च किया इंटरनेट पर तो उन्हें क्या मिला, देखिए शिमलाज टेम्परेचर कितना है? Minus seven upon two degree Celsius, है ना। शिमला का टेम्परेचर कितना है? Minus seven upon two degree Celsius. Dalhousie's temperature कितना है? माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस। और मनालीज टेम्परेचर कितना है? Minus eight upon five degree Celsius, है ना। तो इन तीन जगहों के टेम्परेचर उन्होंने सर्च किए। अब क्वेश्चन क्या है? Arrange the temperature of these hill stations in ascending order. In temperatures को आप असेंडिंग ऑर्डर में लिखो। सेकंड है, which place will they decide to visit, वो किस प्लेस पर जान, जाने के लिए डिसाइड करेंगे, है ना। और थर्ड है देखिए, what value is exhibited in the above situation. ये जो सिचुएशन है कविता का सिचुएशन, वो हमें क्या सिखाता है, है ना, क्या एग्जिबिटेड करता है, मतलब क्या प्रदर्शित करता है, क्या दिखाता है। तो देखिए इन जगहों के टेम्परेचर हमने यहाँ पे नोट कर लिए हैं। अब क्या कह रहा है फर्स्ट क्वेश्चन कि इन्हें हम असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है हमें, है ना। तो इन नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में लिखने के लिए क्या करेंगे, इनका डिनोमिनेटर देखिए क्या है, minus seven upon two and minus eight upon five में डिनोमिनेटर क्या है, टू है एंड फाइव है। तो टू एंड फाइव का एलसीएम हम लेंगे, तो एलसीएम इन दोनों का क्या आएगा, हम लिखेंगे LCM of two and five. जब हम टू एंड फाइव का एलसीएम हम फाइंड करेंगे तो टेन आएगा। ओके, तो अब क्या करेंगे, इनके डिनोमिनेटर्स को टेन बनाएंगे। तो माइनस सेवन अपॉन टू है, minus seven upon two, two को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन आ जाएगा, तो फाइव से ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आएगा minus seven into five thirty five and denominator ten. Next है माइनस फाइव, तो माइनस फाइव के नीचे कुछ नहीं है तो हम यहाँ वन रख लेंगे, है ना। तो वन रखेंगे तो वन को हमें टेन बनाना है तो टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से माइनस फाइव को भी करेंगे तो यहाँ आएगा माइनस फिफ्टी और डिनोमिनेटर हो जाएगा टेन। नेक्स्ट नंबर है minus eight upon five, minus eight upon five, five को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू से माइनस एट को भी करेंगे, यहाँ हो जाएगा minus eight into two sixteen, minus sixteen and five into two ten. अब देखिए सारे नंबर्स क्या हैं, माइनस में है, है ना। तो इन्हें क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर में, मतलब हमें सबसे छोटा नंबर सबसे पहले लिखना है। तो यहाँ लिखेंगे सो देयरफॉर असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है तो सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? देखिए माइनस थर्टी फाइव है। डिनोमिनेटर तो तीनों नंबर के सेम आ चुके हैं। देखिए टेन टेन एंड टेन। अब हमें क्या करना है, देखेंगे कि न्यूमरेटर किसका सबसे छोटा है, है ना, कौन सा न्यूमरेटर सबसे छोटा है। तो माइनस थर्टी फाइव है, ये माइनस फिफ्टी है, माइनस सिक्सटीन है। तो नेगेटिव नंबर्स में क्या होते हैं, जो जिस नंबर का न्यूमेरिकल वैल्यू ज़्यादा होता है वो नंबर छोटा होता है। तो देखिए इस नंबर में क्या है, माइनस ये फिफ्टी बड़ा है ना थर्टी फाइव एंड सिक्सटीन से, बट यहाँ माइनस है तो इसीलिए माइनस फिफ्टी छोटा नंबर होगा, है ना। तो माइनस ये माइनस फिफ्टी किसका न्यूमरेटर है, माइनस फाइव का, तो माइनस फाइव यहाँ हम लिखेंगे, ठीक है ना। माइनस फाइव सबसे छोटा नंबर होगा, उसके बाद उससे बड़ा नंबर कौन सा होगा, minus thirty five. Minus thirty five किसका न्यूमरेटर है, माइनस सेवन का, माइनस सेवन अपॉइंट टू का। फिर सबसे छोट सबसे बड़ा कौन सा नंबर आया, माइनस सिक्सटीन। माइनस सिक्सटीन किसका न्यूमरेटर है, माइनस एट अपॉइंट फाइव का, है ना। तो देखिए ए में जो करना था हमें, क्या करना था, अरेंज करना था असेंडिंग ऑर्डर में, तो ये हमने कर लिया है। इसे हम डिग्री सेल्सियस में पुट कर देते हैं, है ना। अब क्या करना है, सेकंड क्वेश्चन है कि which place will they decide to visit, वो किस प्लेस पे जाना पसंद करेंगे। तो देखिए जहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा वहीं वो जाना पसंद करेंगे। तो इसमें सबसे ज़्यादा टेम्परेचर किसका है, माइनस एट अपॉन फाइव है, और ये सबसे बड़ा नंबर है ना माइनस एट अपॉन फाइव, तो माइनस एट अपॉन फाइव किसका टेम्परेचर है, देखिए मनाली का टेम्परेचर। तो वे कहाँ जाना पसंद करेंगे, मनाली में। तो इसका आंसर हम लिखेंगे Manali. Okay, C third number है व्हाट वैल्यू, देखिए थर्ड क्या है, what value is exhibited in the above situation. ऊपर का जो सिचुएशन है इसमें क्या वैल्यू सीखने को मिलेगा, तो क्या कहेंगे हम, क्या सीखने को मिल रहा है यहाँ, डिसीजन मेकिंग, है ना। डिसीजन कैसे करना है हमें, कोई भी सिचुएशन में कैसे डिसीजन लेना है, है ना। तो इसका आंसर होगा डिसीजन मेकिंग। ओके, तो हमारे वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस में दो क्वेश्चन थे वो हमने कर लिए हैं, और नेक्स्ट वीडियो में हम ब्रेन टीजर के क्वेश्चंस को करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर देना एंड फ्रेंड्स में शेयर कर देना। Thank you.